Hello friends, welcome back to my channel. तो इस वीडियो में हम देखेंगे TRIGONOMETRY topic जो आपका nvs TGT के लिए है, ठीक है। मतलब अगर आपको TRIGONOMETRY बिल्कुल भी नहीं आती है तो अगर आप यहाँ से वीडियोस देखना शुरू करेंगे तो आपको इन वीडियो से बहुत हेल्प होने वाली है, ठीक है। तो उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप nvs TGT का बैच ज्वाइन करना चाहते हो तो एक ऑफ़र चल रहा है जो 9/7/2022 तक अवेलेबल रहेगा, रात के 12 बजे तक। उसमें आपकी फ़ीस जो है 2300 रहेगी, 54% का आपको डिस्काउंट मिल रहा है, ठीक है। तो फीस आपकी इतनी रहेगी। अगर आप अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो ज्वाइन कर सकते हो। व्हाट्सएप नंबर आप सबके पास है, वीडियो में आपको मिल जाएगा व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पर ही, ठीक है। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो ज्वाइन कर सकते हो इस बैच को। अगर आप बाद में भी इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हो तो ज्वाइन कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिलहाल इस बैच में जो है ऑफर चल रहे हैं, तो अगर आप उनके अकॉर्डिंग ज्वाइन करना चाहते हो तो आपको फीस में डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। फिलहाल 54% डिस्काउंट चल रहा है। तो बात करते हैं TRIGONOMETRY topic की। अगर आपको वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अगर आप मैट्रिक्स टॉपिक पढ़ना चाहते हो तो प्लेलिस्ट में जा करके आप मैट्रिक्स पूरा टॉपिक आराम से पढ़ सकते हो, आपके बहुत सारे एग्जाम्स में काम आएगा, चाहे आपका कोई सा भी टीजीटी पीजीटी का एग्जाम हो, ठीक है। तो हम देखते हैं TRIGONOMETRY topic. TRIGONOMETRY बिल्कुल बेसिक से हम यहाँ पर पढ़ेंगे, यानी त्रिकोणमिति, ठीक है। TRIGONOMETRY में हमारे पास इंग्लिश से हम अगर बात करें तो तीन वर्ड्स होते हैं यहाँ पर जिनके कॉम्बिनेशन से TRIGONOMETRY वर्ड बनता है। ट्राई, ट्राई का मीन्स का होता है थ्री, सॉरी ट्राई, ट्राई का मीन्स होता है थ्री, तीन मतलब, ठीक है। फिर आता है गॉन, गॉन का मतलब होता है साइड्स मतलब भुजाएं, मैट्री मतलब मेजर यानी मापना, ठीक है। तो जब हम तीन साइड्स को मापने मतलब तीन साइड से रिलेटेड अगर हम कुछ भी पढ़ते हैं तो वो TRIGONOMETRY में आ जाता है। कुछ भी तो नहीं कहेंगे, मतलब TRIGONOMETRY के अंदर जो कुछ भी हम पढ़ेंगे वहाँ पर तीन साइड्स का यूज़ होगा, तीन भुजाओं का इस्तेमाल होगा, तो हम कह सकते हैं यहाँ पर ट्रायंगल या फिर त्रिभुज का यूज़ होगा। और ट्रायंगल भी हम कैसा लेंगे, वो ट्रायंगल जिसमें एक एंगल आपका 90 डिग्री का होता है, एक कोण आपका 90 डिग्री का कोण होता है, ठीक है। अगर ये वाला एंगल हमारा थीटा है, मतलब इस एंगल की कोई ना कोई वैल्यू है 30, 60, 45 कुछ भी हो, तो अगर इसके ये वाला एंगल हम कंसीडर करके चलते हैं तो इसके सामने वाली साइड हमेशा परपेंडिकुलर या फिर लंब होती है, ठीक। और ये अगर मान लो ये थीटा है ना, तो इस थीटा को आप ऐसे मान लो कि इसकी दो आंखें यहाँ हैं, ये नाक है इसका और ये इधर पैर हो गए और ये हाथ हो गए इसके, ठीक है, ऐसे मान लो। तो इसके जो पैर है वो यहाँ पे लगेंगे, तो पैर इस साइड पर अगर इसके लग रहे हैं तो याद रखो ये होगा इसका बेस। इसके सामने वाली परपेंडिकुलर होगी और जहाँ पर इसके पैर होंगे वहाँ पर होगा इसका बेस, ठीक है। अगर यही ट्रायंगल मैं कुछ इस टाइप से बना दूँ कि यहाँ पर मेरा थीटा एंगल है तो इसके सामने वाली साइड्स ये होगी और इसके पैर फिर इधर होंगे, तो ये होगा इस थीटा एंगल के लिए इसका बेस, ठीक है। तो और ये होता है हमेशा हाइपोटेन्यूज। हाइपोटेन्यूज जो होगा वो हमेशा सेम ही रहता है, परपेंडिकुलर और बेस जो है वो आपस में चेंज हो सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हम इसमें बात करते हैं, इसके बाद हम इसमें बात करते हैं, देखो TRIGONOMETRY अगर पढ़ रहे हैं तो उसमें क्या होगा, तीन साइड्स का रेशो चलता रहेगा, ठीक है। तीन साइड्स का रेशो मतलब परपेंडिकुलर अपॉन बेस भी कर सकते हैं, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज भी कर सकते हैं। बेस को हम कहते हैं आधार, हिंदी इंग्लिश बाइलिंगुअल बताऊंगी, ठीक है। हाइपोटेन्यूज हो गया आपका आ, कर्ण, ठीक है, भूल जाती हूँ मैं कभी कभी, वर्ड नहीं आता दिमाग में, ठीक है। तो परपेंडिकुलर लंब, बेस आधार, हाइपोटेन्यूज होता है कर्ण। डिपेंड करता है थीटा यहाँ पर है यहाँ या फिर यहाँ पर है। ये थीटा है तो ये परपेंडिकुलर, ये बेस हो जाएगा। हाइपोटेन्यूज यानी कर्ण जो होता है वो हमारा सेम ही रहता है, ठीक है। तो हम जो TRIGONOMETRY में पढ़ते हैं वो होता है तीन साइड्स का रेशो हमें यहाँ पर देखना होता है। हमारे पास तीन क्वांटिटी है, तीन चीज़ें हैं हमारे पास, परपेंडिकुलर, बेस और हाइपोटेन्यूज। तो हम ऐसा भी कर सकते हैं कि परपेंडिकुलर अपॉन बेस कर दें, या फिर परपेंडिकुलर अपॉन सबसे पहले हाइपोटेन्यूज ही करते हैं, ठीक है। देखो सबसे पहले हम परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, ठीक, फिर हम बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज करते हैं, फिर हम परपेंडिकुलर अपॉन बेस करते हैं, फिर हम इसका उल्टा करेंगे बेस अपॉन परपेंडिकुलर, फिर हाइपोटेन्यूज अपॉन परपेंडिकुलर मतलब इसका रेसिप्रोकल, फिर हम इसका रेसिप्रोकल कर देते हैं, ठीक है। तो यही छह रेशो जो हैं, इन साइड्स के जो रेशो हैं ये यही हमें सिक्स रेशोज याद रखने होते हैं। परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज हो जाता है साइन थीटा। थीटा ध्यान रखना कि कौन सा एंगल वो बोल रहा है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग परपेंडिकुलर होगा, ठीक है। बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज होता है cos theta, perpendicular upon base होता है टेन थीटा, और इसका उल्टा करोगे मतलब इसका रेसिप्रोकल करोगे तो बेस अपॉन परपेंडिकुलर हो जाता है कॉट थीटा। इसका रेसिप्रोकल करते हो तो h upon b hypotenuse upon base आता है, ये हो जाता है सेक थीटा, और अगर इसका रेसिप्रोकल करते हो तो ये हो जाता है हमारा कॉसेक थीटा। बिल्कुल बेसिक लेक्चर है, बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये सब चीज़ें आती होंगी, लेकिन मुझे तो बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करना है, ठीक है। तो हाई अब हमारे पास ये सब चीज़ें हो गई। इन सब चीज़ों को याद रखने का तरीका क्या है, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ठीक है। हिंदी में कुछ लोग ऐसे भी याद करते हैं, लाल काका, ऐसे भी इसको बोलते हैं, ठीक है। तो पहले इंग्लिश में देख लो, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज साइन, इसको एक लाइन में याद रखना साइन वाले को, मतलब ऐसे sine cos tan cot sec cosec, ऐसे ही इसे याद रखना, sine cos tan cot sec cosec. Sine का रेसिप्रोकल कॉसेक, कॉस का रेसिप्रोकल सेक, टेन का रेसिप्रोकल कॉट होता है, ठीक है। रेसिप्रोकल मतलब व्युत्क्रम जो होता है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज हमारा हो जाता है साइन थीटा। देखो पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, तो सबसे पहले रेशो आया P upon H sine theta, उसके बाद आता है B upon H cos theta, sine ये कॉस टेन, फिर उल्टा चलना है कॉट सेक कॉसेक, ठीक है। एल मतलब लंब, आधार, कर्ण, लंब आधार, लंब है ये आधार है ये कर्ण है, तो इसे ऐसे आप याद कर सकते हो, ठीक है। लंब बटे कर्ण साइन थीटा होता है, आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण कॉस थीटा होता है, लंब बटे आधार, लंब बटे आधार टेन थीटा होता है, ठीक है। Perpendicular upon hypotenuse sine theta. तो ये सब चीज़ें बेसिक है इसकी, ये आपको याद होनी चाहिए। डिपेंड करता है कि थीटा ये वाला एंगल है या फिर ये वाला एंगल है। हाइपोटेन्यूज यानी ये तो हमेशा सेम ही रहता है, ये दोनों इंटरचेंज हो सकता है, डिपेंड करेगा थीटा कहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। तो रेसिप्रोकल के फॉर्म में हम ऐसा भी कह सकते हैं कि sine theta is equals to होता है वन अपॉन कॉसेक थीटा, या फिर ऐसे भी लिख सकते हो sine theta into cosec theta is equals to one, ठीक। फिर हम कह सकते हैं कि cos theta into cos theta is equals to one upon sec theta, इसी तरीके से tan theta is equals to one upon cot theta, this into this is equals to one, ऐसे भी आप इन्हें लिख सकते हो, ठीक है। अब एक छोटा सा क्वेश्चन देख लेते हैं इसके ऊपर कि हमें दे रखा है tan theta is equals to four upon three. अगर tan theta is equals to four upon three हमें दे रखा है तो हमें क्या करना है, find the other trigonometric ratios. ये मत सोचना कि ये तो बहुत बच्चों वाली चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं, ये मुझे अगर पढ़ाना होता है तो मैं बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करती हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं बिल्कुल शुरू से, धीरे धीरे जब हम जैसे कहते हैं ना कि अगर कोई बच्चा चलना सीखता है तो धीरे धीरे एक एक स्टेप करके वो फिर प्रॉपर चलने लग जाता है। तो उसी तरीके से ये होगा कि छोटी छोटी चीज़ें आपको पता चलती रहेंगी, फिर बाद में जा कर के जैसे कोई बड़ा क्वेश्चन आएगा या थोड़ा सा हार्ड क्वेश्चन होगा जो आपको लगेगा हार्ड, उसे करने में हम आसानी से कर पाएंगे, मतलब उसको। तो पहले बेसिक से लेकर के चलेंगे, धीरे धीरे अप लेवल तक हम पहुंच जाएंगे, ठीक है। ये बहुत ही बेसिक चीज़ें हैं, बट अगर ये अच्छे से क्लियर रहेंगी तो आगे आने वाले जो भी क्वेश्चंस होंगे उनमें प्रॉब्लम नहीं होती फिर ज़्यादा, ठीक है। तो tan theta is equals to इतना दे रखा है, हमें पता होता है क्या कि टेन थीटा तो हमारा परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है। क्या होता है? परपेंडिकुलर अपॉन बेस। और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग टेन थीटा की वैल्यू फोर बाई थ्री है, फोर बाई थ्री है। तो हम कह सकते हैं कि अगर थीटा ये है, थीटा के सामने परपेंडिकुलर, तो परपेंडिकुलर के सामने फोर लिखा हुआ है तो इसको फोर मान लो, ठीक। बेस के सामने थ्री लिखा हुआ है तो ये बेस होगा तो इसको थ्री। और हमें एक ट्रिपलेट पता होता है तीन चार पाँच, ये होता है त्रिक, हिंदी में कहते हैं इसको त्रिक, इंग्लिश में कहते हैं इसको ट्रिपलेट। ट्रिपलेट क्या होता है, जो तीन नंबर हमारे पास होते हैं, ठीक है, इसमें जो सबसे बड़ा नंबर होगा उसका स्क्वायर करने पर वही वैल्यू आपको मिलती है जो इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर करने पर आपको मिलेगी। अगर ऐसा हो जाए तो वो दोनों ट्रिपलेट कहलाते हैं, ठीक है। सबसे बड़े नंबर का स्क्वायर करने पर आपको वही मिलेगा जो बाकी दो जो छोटे नंबर हैं उनका स्क्वायर करने पर अगर आपको मिलता है तो तीनों त्रिक कहलाते हैं। जो सबसे बड़ी साइड होती है इस त्रिक में या इस ट्रिपलेट में वो हाइपोटेन्यूज होता है। ये दोनों आपस में इंटरचेंज भी हो सकते हैं, क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड करेगा उसने क्या आपको परपेंडिकुलर दिया है, क्या आपको बेस दिया है, ठीक है। तो ये हमें अब इसकी मतलब ये जो हमारा ट्रायंगल था, त्रिभुज था, उसके हमें तीनों साइड्स का रेशो पता चल चुका है कि भाई तीनों साइड्स का रेशो क्या है। तो अब हमें इसके सारे के सारे अदर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशोज निकालने हैं, मतलब बाकी जितने भी इसके त्रिकोणमितीय अनुपात बचे हैं वो हमें निकालने हैं। तो सबसे पहले क्या होता है, साइन थीटा। साइन थीटा होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। इस थीटा के लिए ये परपेंडिकुलर, अगर यहाँ वाला थीटा होता तो इसके लिए ये परपेंडिकुलर होता, इस थीटा के लिए ये परपेंडिकुलर, तो ये क्या हो जाएगा, हाइपोटेन्यूज। तो फोर अपॉन फाइव क्योंकि परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। साइन के बाद आता है कॉस थीटा। कॉस थीटा होता है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। इस थीटा के लिए बेस थ्री है, हाइपोटेन्यूज फाइव है, तो थ्री अपॉन फाइव हो जाएगा। फिर आता है टेन थीटा, ऑलरेडी दे रखा है। टेन थीटा के बाद आता है हमारा कॉट थीटा। कॉट थीटा अगर आपको निकालना है तो टेन थीटा की अगर वैल्यू पता है फोर बाई थ्री, तो डायरेक्ट इसको उल्टा कर दो, वन अपॉन टेन हो जाएगा थ्री बाई फोर, वही होता है हमारा कॉट थीटा, वही होगा हमारा कॉट थीटा। उसके बाद हमें सेक थीटा निकालना है। सेक थीटा अगर निकालना है तो कॉस थीटा की वैल्यू को उल्टा कर दो, five by three. Cosec theta निकालना है, फिर कॉसेक थीटा अगर निकालना है तो साइन थीटा की जो वैल्यू दे रखी है उसे उल्टा कर दो। तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन में सारे के सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज निकाल सकते हैं। आपको याद होना चाहिए तीन चार पाँच, ये तो आपको दिमाग में फिट होना चाहिए कि तीन चार पाँच एक पाइथागोरियन ट्रिपलेट होता है जो बहुत सारी जगह आपको यूज़ मिलेगा इसका ट्रिग्नोमेट्री में ही, ठीक है। अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन इस पर। ये तो था बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन, पहले हम बहुत बेसिक बेसिक चीज़ें करेंगे, फिर धीरे धीरे अप लेवल पर पहुँचेंगे, ठीक है। अब जैसे हमें नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है consider triangle A C B right angled. अगर वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर करना मत भूलना, ठीक है। ए सी बी एक ट्रायंगल है जिसमें जो राइट एंगल आपको बनाना है, नब्बे डिग्री का कोण जो आपको बनाना है वो सी पर बनाना है, इन विच जिसमें ए बी इक्वल टू होगा twenty nine units, B C equals to Hindi में मैं भी डिक्टेट कर दूंगी इसे पूरा प्रॉपर, ठीक है, एंड एंगल ए बी सी होगा आपका थीटा। तो डिटरमाइन द वैल्यूज ऑफ, हमें क्या क्या यहाँ पर निकालना है, तो cos square theta plus sine square theta हमें यहाँ पे निकालना है, ठीक है। सेकंड हमें cos square theta minus sine square theta यहाँ पर निकालना है, दो चीज़ें निकालनी है। अब एक चीज़ हमें ट्रिग्नोमेट्री में पहले से ही पता होती है क्या, कि अगर हमें cos square theta plus sine square theta निकालना है, दोनों जगह पर एंगल सेम लिखा हुआ होना चाहिए, इधर साइन स्क्वायर इधर कॉस स्क्वायर, इसकी वैल्यू हमेशा वन होती है, चाहे आप थीटा की वैल्यू कुछ भी रखो, थीटा की वैल्यू चाहे कुछ भी रखो, इसकी वैल्यू हमेशा वन ही आएगी। तो अगर हमें ये चीज़ पता होगी तो हम इस क्वेश्चन को सॉल्व ही नहीं करेंगे, हमें इस क्वेश्चन से कोई मतलब ही नहीं होगा। डायरेक्ट हमें पता है cos square theta plus sine square theta या फिर sine square theta plus cos square theta one होता है, तो डायरेक्ट आंसर हम लिख देंगे। बट इसके लिए हमें सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। इसको निकालना है तो कॉस थीटा और साइन थीटा दोनों निकालने पड़ेंगे, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ट्रायंगल कहा है ए सी बी, तो ए सी बी, अब ये नहीं पता कि ए सी बी बनाए कहाँ, मैं मेरी मर्जी है मैं ए यहाँ पर बना दूँ, सी बना दूँ यहाँ पर, बी बना दूँ यहाँ पर, लेकिन उसने बोल दिया राइट एंगल सी पर बनाना है। जो 90 डिग्री का कोण है वो आपको सी पर बनाना है। जिनको हिंदी इंग्लिश में क्वेश्चंस करने में मैथ्स में प्रॉब्लम होती है, आई थिंक अगर आप ये वीडियोस बहुत अच्छे तरीके से देखोगे तो मैं इंग्लिश वाले क्वेश्चन को पूरा प्रॉपर हिंदी में अच्छे तरीके से बताऊंगी ताकि आपको ज़रा सी भी प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। Right angle at C, right angle at C मतलब 90 डिग्री का कोण यहाँ पर बनेगा, सी पॉइंट पर 90 डिग्री का एंगल या फिर 90 डिग्री का कोण बना दिया। आपकी मर्जी है, चाहे इसे ए ले लो चाहे इसे बी ले लो, चाहे ए यहाँ कर दो बी यहाँ कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। In which A B equal to twenty nine, A B जो ये लेंथ है ये 29 है और बी सी जो लेंथ है, बी सी लेंथ ये है जो 21 यूनिट्स दे रखी है। Angle A B C, A B C मतलब ये वाला एंगल जो बीच में होता है वो एंगल, ये हमारा अगर थीटा है तो ये वाली साइड पहले पता कर लो कितनी होती है। तो ये भी मेरे को ट्रिपलेट याद है, तो आपको कुछ तो ट्रिपलेट्स याद करने होंगे। आप एक चैनल पर वीडियो देख सकते हो, शायद सीटेट वाली वीडियो में आपको मिल जाएगा, सीटेट वाली वीडियोस में पाइथागोरियन ट्रिपलेट, या फिर आप सर्च करना Pythagorean triplet Mathbrac YouTube channel, मतलब बस ऐसे लिख देना पाइथागोरियन ट्रिपलेट और लिख देना M A T H B R E C Mathbrac जो चैनल का नाम है, तो आपको पाइथागोरियन ट्रिपलेट की कंप्लीट वीडियो मिल जाएगी और आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी उससे, ठीक है। अदरवाइज मैं लिंक उसका डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। तो देखो 20 21 29 एक पाइथागोरियन ट्रिपलेट होता है। इसका मतलब ये है कि जो सबसे बड़ी साइड है वो 29 है, इसका स्क्वायर करोगे तो आपको वही मिलेगा जो 20 का स्क्वायर और 21 का स्क्वायर करने यानी वर्ग करने के बाद योग करने पर मिलेगा। मतलब 20 का स्क्वायर 400, 21 का स्क्वायर 441 होता है और इसका स्क्वायर 841 होता है, तो दोनों चीज़ें बराबर आएंगी। सबसे बड़े नंबर का स्क्वायर करने पर जो आपको मिलेगा, इन दो छोटे नंबर्स का स्क्वायर करने के बाद, सम करने के बाद, योग करने के बाद आपको वही मिलेगा, ठीक है। तो ये साइड क्या हो जाएगी, 20 हो जाएगी, ठीक है। ये तो हमेशा फिक्स ही रहती है, जो सबसे बड़ी साइड हो, साइड होती है हाइपोटेन्यूज ही रहती है। अब यहाँ से हम कॉस थीटा निकाल लें पहले। कॉस थीटा होता है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। इस थीटा के लिए बेस तो ये होगा, बेस ये होगा तो बेस 21 हो गया और हाइपोटेन्यूज 29 हो जाएगा। इस बी का मतलब है बेस, ये बी है यहाँ पर पॉइंट, तो चाहे आप इसे कुछ और भी कर सकते हो, ठीक है। बस यहाँ पर याद रखना बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो कॉस थीटा ये आ गया। साइन थीटा अगर हम निकालना चाहें तो परपेंडिकुलर, थीटा के लिए परपेंडिकुलर उसके सामने वाली साइड होती है 20 अपॉन हाइपोटेन्यूज 29 दे रखा है, तो ये हो गए हमारे साइन थीटा कॉस थीटा, ठीक है। अगर आप इसमें रख करके खुद देख सकते हो, कॉस थीटा और साइन थीटा की वैल्यू ये रखना, सॉल्व करना आपको 1 ही मिलेगा। ये तो आइडेंटिटी है, बिना उसके भी हम कर सकते हैं। फिर हमसे कहा जाता है इसमें cos square theta minus sine square theta बताओ। कॉस थीटा का मतलब हो गया twenty one by twenty nine, तो twenty one by twenty nine का स्क्वायर माइनस साइन थीटा का मतलब है twenty by twenty nine, twenty by twenty nine का स्क्वायर, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, डिनोमिनेटर में तो सेम है 29 का स्क्वायर, उसको हमने अलग लिखा, ऊपर लिखा 21 का स्क्वायर माइनस 20 का स्क्वायर, 20 सॉरी इसको हम क्या लिख सकते हैं, 21 प्लस 20 और 21 माइनस 20 कर सकते हैं। A square minus B square equal to A plus B A minus B, वही हमने किया है 29 का स्क्वायर, ठीक है। बेसिक चीज़ें हैं वैसे इस लेक्चर में मुझे पता है, बट मैं तो बेसिक से ही लेकर के चलती हूँ, सर के ऊपर से उतारने से मुझे कोई फ़ायदा नहीं लगता। तो यहाँ से अगर हम सॉल्व करते हैं तो forty one upon eight four, हर एक इंसान को समझ आना चाहिए ना, ऐसा क्या फ़ायदा कि एक को आ रहा है एक को नहीं आ रहा, सबको आना चाहिए समझ में, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आ जाता है हमारा forty one upon eight four one. तो जब हम ये वाली वैल्यू निकालते हैं तो वो आ जाएगी हमारी four one upon eight four one, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, in a right angle triangle ABC. तो इसने कहा एक राइट एंगल है, मतलब जिसमें एक कोण समकोण होगा या फिर 90 डिग्री का कोण होगा। राइट एंगल जो 90 डिग्री का कोण है वो बी पॉइंट पर बना हुआ है, तो यहाँ पर हम बी बनाएंगे क्योंकि यहाँ पर 90 डिग्री का कोण है। इसको ए मान लो, इसको सी मान लो, कोई दिक्कत नहीं है। टेन ए कहता है 1, एंगल दिया है ए, अगर ये वाला एंगल है ए हमने इसको माना है तो आप क्या करो, चाहे तो इसे ही मान लो, ठीक है। अगर ये वाला एंगल हम मान के चल रहे हैं तो इसके इस एंगल के सामने, इस एंगल का नाम ए है, इस एंगल के सामने परपेंडिकुलर ये होगा, बेस ये होगा, हाइपोटेन्यूज ये हो जाएगा। तो टेन ए की वैल्यू 1 दी है, तो हम कह सकते हैं यहाँ पर टेन ए कितना होता है हमारा, टेन ए होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस और उसकी वैल्यू 1 दे रखी है, that means one upon one, यानी परपेंडिकुलर भी 1 बेस भी 1। यहाँ पर जो ये बात है वो रेशो की, अगर हम यहाँ से परपेंडिकुलर कहेंगे तो के आएगा, मतलब कहने का ये है, मैंने कहा perpendicular upon base two by four है, मैंने कहा थ्री बाई सिक्स है, ऐसे बोल सकते हैं। अगर मैं ऐसा कहती हूँ तो इसको रेशो में करूँगी तो वन बाई टू आएगा, इसको करूँगी तो वन बाई टू आएगा। तो मतलब परपेंडिकुलर से बेस का जो रेशो है वो तो दोनों केस में वन बाई टू ही है, लेकिन वो मेरे ऊपर डिपेंड करता है कि मैंने इस वन बाई टू को टू से मल्टीप्लाई कर रखा था या फिर थ्री से मल्टीप्लाई कर रखा था। अगर टू से करूँगी तो ये आएगा, थ्री से करूँगी तो ये आएगा। इसका कहने का मतलब ये है, ये जो चीज़ है वो रेशो में है। अगर हम रेशो हटाते थे तो पी की वैल्यू क्या हो जाएगी, के इंटू वन, और बी की वैल्यू भी क्या हो जाएगी, के इंटू वन। मतलब इसमें किसी, अगर हमें इन्हें अलग-अलग लिखना है, अगर हम इन्हें अलग-अलग लिखना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, हम अपने आप मान के चलेंगे कि इसमें और इसमें किसी एक पर्टिकुलर नंबर से मल्टीप्लाई हो रखा होगा, मे बी वो टू हो, मे बी वो थ्री हो, ठीक है, कुछ भी हो सकता है। तो जब हम यहाँ पर परपेंडिकुलर मानेंगे तो वो के हो जाएगा। हमने मान लिया कि के से दोनों में मल्टीप्लाई हो रखी थी, तो पी की वैल्यू के थी, बी की वैल्यू के थी, पी अपॉन बी रेशो निकालते तो के बाय के यानी दैट इज़ वन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर यही बात हमारी थोड़ा समझने की थी।
तो हमने परपेंडिकुलर भी के मान लिया, बेस भी हमने के मान लिया। अगर रेशो निकालोगे तो वन वन, हमारी मर्जी हम टू टू मान ले दोनों का, हमारी मर्जी हम थ्री थ्री, लेकिन हमें पता तो नहीं है ना कि क्या मानना है, पर्टिकुलर तो नहीं पता, तो इस वजह से हमने जो हमें पता ही नहीं उसको हमने के मान लिया, ठीक है। तो परपेंडिकुलर भी के, इसके लिए परपेंडिकुलर ये, और बेस भी हमारा के ही है, तो बेस हमारा ये होगा इस एंगल के लिए। अगर ये के है, ये के है, तो ये कितना होता है, हमेशा याद रखना, अगर ये साइड वन है, ये साइड वन है, ये दोनों अगर वन वन है, ऐसा तभी पॉसिबल होता है जब ये वाला एंगल और ये वाला एंगल बराबर होते हैं, फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव होते हैं। ये पैंतालीस तो ये भी पैंतालीस होगा, ये वन मतलब ये साइड और ये साइड का रेशो वन रेशो वन होगा, तो ये वाली जो साइड हमेशा रूट टू होती है, वन वन रूट टू, इसे याद कर लेना। अगर किसी ट्रायंगल में ये एंगल 90 है तो ये वाली साइड वन और ये वाली साइड वन है तो ये वाली साइड हमेशा रूट टू होती है। तो अगर ये के है तो ये के है, तो इसे के रूट टू कर देंगे भाई, के इंटू रूट टू, ठीक है। इतना हमें पता चल गया यहाँ से, ठीक। तो अगर हम इस क्वेश्चन में साइन ए निकालें, यही तो हमें निकालना है, two into sine A, sine A का मतलब है perpendicular upon base into cos A निकालते हैं तो बेस अपॉन हाइपोटेन्यूस आएगा, ठीक है, base upon sorry perpendicular upon hypotenuse और cos A base upon hypotenuse. तो टू इंटू परपेंडिकुलर कितना है के, हाइपोटेन्यूस कितना है के रूट टू, तो परपेंडिकुलर रखा के, हाइपोटेन्यूस रखा हमने के रूट टू। फिर बेस क्या होगा, इसके लिए बेस के है, हाइपोटेन्यूस ये ही है, तो के अपॉन के रूट टू। तो यहाँ पर जो हो गया के से के कैंसिल हो गया, root two into root two two हो जाएगा, तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, वन इसका आंसर आ जाएगा। तो इसकी वैल्यू क्या आ रही है, फिर से वन हमारे पास आती है, तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। ये चीज़ ज़रूर ध्यान रख लेना इसमें कि ये रेशो में है, ठीक है। तो हमें पर्टिकुलर पी और बी की वैल्यू नहीं पता, हमें नहीं पता ये कितनी लेंथ है, ये कितनी है, ये कितनी है, बट हमें उन लेंथ्स का रेशो पता है, तो उसी के हिसाब से हम इस क्वेश्चन को करेंगे। तो इन शॉर्ट हम इस क्वेश्चन को ऐसे भी समझ सकते हैं कि जब हमारा टेन ए, अगर ए हमारा ये है, बी हमारा ये है, सी हमारा ये है, टेन ए की वैल्यू अगर वन है तो ये वन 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 का रेशो होगा इनमें, base perpendic perpendicular upon base one one का रेशो होगा, तो ये हमारी अंडर रूट टू ही होती है। तो टू इंटू साइन ए का मतलब है one by root two, cos A का मतलब है वन बाय रूट टू। तो डायरेक्ट हम इसको सिर्फ इतना सा काम करके आंसर वन बता सकते हैं। वो चीज़ें सिर्फ समझाने के लिए थी, बाकी आपको ये पता होना चाहिए, सिंपल आपने ये करना है और कुछ भी नहीं। तो अब हम देखते हैं TRIGONOMETRY टेबल कैसे बनाएंगे और उसको लर्न करने का तरीका क्या होगा, वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बता दूंगी, ठीक है। थीटा जीरो थर्टी, इधर तो हम थीटा लिखेंगे जो भी हमारे पास एंगल है, zero thirty forty five sixty ninety, sine theta cos theta tan theta cot theta sec theta cosec theta. इसे इसी में लिखना, अगर आप एनसीईआरटी की बुक में देखोगे तो कॉसेक थीटा ऊपर लिखा हुआ मिलेगा, तो इसे ऐसे ही लिखना, टेन के बाद कॉट, कॉट के बाद सेक, सेक के बाद कॉसेक, ठीक है। अब हमने क्या करना है, यहाँ पर लिखना है जीरो, फिर लिखना है वन, फिर लिखना है टू, फिर लिखना है थ्री, फिर four, zero one two three four. Last में फोर आया, फोर से डिवाइड करो इसको तो कुछ होगा ही नहीं है, तो जीरो ही रहेगा हमेशा, तो हमने हर बारी फोर से डिवाइड कर दिया, ये वन हो जाएगा।
इसको कुछ करेंगे ये इतना ही रहेगा, इसको अगर देखते हैं तो ये वन बाय टू हो जाएगा और ये वन बाय फोर ही रहेगा, ये हमारा ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, क्या किया, zero one two three four, four से डिवाइड, देन अंडर रूट, तो ये ज़ीरो ही मिलेगा, अंडर रूट वन बाय टू मिलेगा, अंडर रूट करते हैं इसका तो कितना मिल जाएगा, इतना, अंडर रूट इसका करते हैं तो इतना मिलेगा, इसका अंडर रूट वन ही मिलेगा। तो यहाँ से हमारे पास ये वैल्यूज अब आ चुकी हैं। ठीक, अब क्या करना है, कॉस थीटा की अगर वैल्यू रखनी है तो उल्टा शुरू कर दो, पहले इसको फिर इसको फिर इसको फिर इसको फिर इसको लिखना है। तो यहाँ वन, फिर under root three by two, फिर वन बाई रूट टू, फिर ये लिखना है, फिर ये लिखना है। क्या किया, पहले इसको फिर इसको यहाँ, इसको यहाँ, इसको यहाँ, इसको यहाँ लिख दिया। टेन थीटा का मतलब होता है sine theta upon cos theta, tan theta क्या होता है, साइन अपॉन कॉस। तो जीरो अपॉन वन जीरो, इसको इससे डिवाइड करोगे वन बाय रूट थ्री, याद भी मैं बताऊंगी कैसे होगा ये, दिस अपॉन दिस करोगे वन, क्योंकि तो सेम ही चीज़ है दोनों, इसको इससे डिवाइड करोगे अंडर रूट थ्री, उसको उससे डिवाइड करोगे तो one upon zero not define, one upon zero, क्योंकि जीरो का टेबल तो कभी पढ़ा नहीं है ना, सिंपल बस ये याद रखो one upon zero not define. ठीक है, अब कॉट थीटा निकालना है तो फिर से टेन वाली लाइन उल्टी शुरू कर दो, एन डी नया धीमान, root three one not define, ठीक है, नॉट नेहा धीमान, ये है वन बाय रूट थ्री, फिर ये लिखना लास्ट में ज़ीरो। अब करना है सेक थीटा, अगर हमें सेक थीटा लिखना है तो सेक जो होता है वो वन अपॉन कॉस होता है, बस इसको वन अपॉन में लिखो, देन इसको वन अपॉन, इसका वन अपॉन मतलब इसका उल्टा कर दो, इसका उल्टा, इसका उल्टा, इसका उल्टा क्या होगा, ज़ीरो अपॉन वन, उल्टा करना था ना, one upon two, one upon, ठीक है, इसका वन अपॉन करोगे तो फिर से नॉट डिफाइन आ जाएगा, ठीक है, वन अपॉन ज़ीरो, ठीक, तो क्या हो जाएगा इसका उल्टा, नॉट डिफाइन. फिर क्या करना है, कॉसेक थीटा लिखना है तो उधर से फिर से शुरू कर दो, नॉट डिफाइन, फिर टू आएगा, फिर अंडर रूट टू आएगा, फिर टू बाय रूट थ्री, फिर one, two by root three, फिर वन आ जाएगा। ठीक है, अब याद कैसे करेंगे, बन तो गई है, हमेशा याद रखो sine theta cos theta 45 पर सेम वैल्यू देते हैं one upon root two, tan theta cot theta 45 पर वन देते हैं same value, sec theta cosec theta root two value देते हैं दोनों 45 पे। ठीक है, इतनी बात ये याद हो गया। ठीक है, sine zero zero, sine zero zero, ये तो आप ऐसे भी याद कर सकते हो भाई, जब हम TRIGONOMETRY टेबल बनाते हैं तो सबसे पहले हम एंगल ज़ीरो लिखते हैं तो सबसे पहले ही ज़ीरो आ जाएगा, साइन ज़ीरो ज़ीरो, और साइन नाइन्टी वन, उल्टा याद करो। अब हमें पता है कि जब हम साइन की वैल्यू ऐसे लिखते हैं तो जब हम कॉस वाली वैल्यू लिख रहे थे तो बाद वाले को पहले लिखते हैं, फिर इसको लिखते हैं, फिर इसको, मतलब क्रॉस में लिखते हैं ना, उसको यहाँ, उसको यहाँ, उसको यहाँ, इसको इधर, इसको इधर, तो ऐसे याद रख सकते हैं कॉस जीरो वन होता है और कॉस जीरो, कॉस नाइन्टी जीरो हो जाता है, sine zero zero, cos zero one, sine ninety one, cos ninety zero होता है। ठीक, टेन, टेन भी ज़ीरो पे ज़ीरो ही देता है, टेन भी ज़ीरो पे ज़ीरो ही देता है। ठीक, अब कॉस जीरो वन होता है तो कॉस जीरो वन उल्टा करेंगे तो सेक ज़ीरो भी वन ही देगा भाई, वन अपॉन क्या कह सकते हैं, sec zero is equals to one upon cos zero, वो वन हो जाएगा, ठीक है। मतलब ये है sec zero is equals to one upon cos zero, cos zero one होता है तो सेक जीरो वन हो जाएगा, ठीक। उसके बाद हम क्या कह सकते हैं, साइन थर्टी, साइन थर्टी भाई जब हम टेबल लिखते हैं, ये लिखते हैं जीरो थर्टी, तो हमें दिमाग में आता है कि थर्टी पास में आएगा। आंखें बंद करके अगर हम सोचते हैं थोड़ा सा तो ज़ीरो, फिर हमारे पास थर्टी आता है, थर्टी तो साइन सबसे पहले ही लिखा जाता है भाई, साइन वाली लाइन सबसे पहले आती है, तो उसमें पहला क्या होता है, वन बाय टू होता है, तो sine thirty one by two. जो साइन थर्टी की वैल्यू होती है वही कॉस सिक्सटी की वैल्यू होती है। आई होप मैं कोशिश तो कर रही हूँ, बट अगर थोड़ा सा इसको समझ लोगे जिस तरीके से मैं कर रही हूँ तो थोड़ी थोड़ी चीज़ें शायद याद हो जाएँ, ठीक है। वो तो तभी होंगी जब आप थोड़ा बहुत याद करोगे, प्रैक्टिस करोगे, देखोगे उसको, तभी याद होंगी, बट थोड़ा सा आइडिया आपको लग जाएगा, ठीक है। Sine zero zero, sine ninety one, cos zero one, cos ninety zero, जो साइन थर्टी वही कॉस सिक्सटी, जो साइन सिक्सटी वही कॉस थर्टी, क्योंकि भाई ऐसे सोचती हूँ मैं तो कि यहाँ पर साइन साइन लिखा हुआ है, साइन है तो ऊपर जीरो थर्टी थर्टी वाला यहाँ है, तो मुझे पता है कि सिक्सटी इधर आएगा, सिक्सटी के नीचे रूट थ्री बाई टू आता है और उसको मैं इधर कर देती हूँ, है ना। तो वही चीज़ हमारे माइंड में रहती है। साइन थर्टी की वैल्यू और कॉस सिक्सटी की वैल्यू बराबर होती है, जो साइन थर्टी होगा वही कॉस सिक्सटी होगा, जो साइन सिक्सटी होगा वही कॉस थर्टी होता है, ठीक है। इसी तरीके से टेन, टेन में क्या होता है, हम इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि टेन की टेन फोर्टी फाइव तो वन याद रहता है, टेन जीरो जीरो होता है, टेन नाइन्टी नॉट डिफाइन होता है। टेन थर्टी की वैल्यू, पहली बात तो टेन याद रखो, फिर याद रखो थर्टी, फिर याद रखो सिक्सटी, दो चीज़ें। थर्टी कम है तो वन अपॉन रूट थ्री कम आए। अब इन दोनों में देखो ना, छोटा कौन होता है इन दोनों में, वन अपॉन रूट थ्री छोटा होता है, रूट थ्री बड़ा होता है, ठीक है। तो थर्टी छोटा है तो टेन में वन अपॉन रूट थ्री, छोटे की वैल्यू छोटी, और टेन सिक्सटी, सिक्सटी बड़ा होता है तो इसकी वैल्यू भी क्या होगी, बड़ी ही होगी, सिक्सटी की वैल्यू भी बड़ी। मतलब ये है कहने का कि एक तो मेरे मुझे इतना पता रहता है कि टेन में थर्टी और सिक्सटी की value one by root three और रूट थ्री आती है, बट मुझे ये नहीं ध्यान रहता है कि रूट थ्री आएगा या वन बाई रूट थ्री। मतलब होता है किसी किसी को ये प्रॉब्लम, मैं नहीं कह रही खुद को, कि अगर मैं टेन थर्टी निकालूंगी, थर्टी की वैल्यू छोटी, क्योंकि ये छोटा है, ये छोटा है, ये बड़ा है, थर्टी छोटा है, सिक्सटी बड़ा है, तो छोटे की वैल्यू छोटी, बड़े की वैल्यू बड़ी। कॉट थीटा, कॉट में क्या हो जाता है, कॉट होता है टेन का उल्टा, टेन का रेसिप्रोकल व्युत्क्रम। तो टेन अगर हम निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, टेन में उल्टा हो जाएगा, टेन में बड़े की वैल्यू तो हो जाती है, टेन में छोटे की वैल्यू तो हो जाती है बड़ी, बड़े की वैल्यू हो जाती है छोटी, ठीक है। सेक ज़ीरो वन होता है, सेक थर्टी की वैल्यू, इसे तो ऐसे हम याद रखते हैं, अगर मुझे सेक थर्टी निकालना है ना तो मैं ऐसे सोच लेती हूँ, सेक थर्टी हो जाएगा one upon cos thirty, cos thirty sine sixty, sine sixty root three by two, sine sixty दूर आता है, थर्टी पास में आता है, तो पास में आता है तो वन बाई टू, सिक्सटी दूर आता है तो रूट थ्री बाई टू, ठीक है। तो साइन सिक्सटी की value root three by two, तो यहाँ पर रूट थ्री बाई टू रखूँगी तो सेक थर्टी की वैल्यू आ जाएगी टू बाई रूट थ्री, ठीक है। और sec forty five cos forty, sec और कॉसेक फोर्टी फाइव की value under root two, sec और कॉसेक फोर्टी फाइव की वैल्यू अंडर रूट टू होती है, ठीक है। इसी तरीके से जो सेक थर्टी की वैल्यू होगी वही कॉसेक सिक्सटी की होगी, जो सेक थर्टी वही कॉसेक सिक्सटी, जो कोसेक थर्टी वही सेक सिक्सटी, ठीक है। तो अगर इसमें से आपको कुछ चीज़ें समझ आई होंगी तो आई होप कुछ ना कुछ तो आपको याद हुआ ही होगा, थोड़ा बहुत आप इसे प्रैक्टिस करोगे तो आपको चीज़ें याद हो जाएंगी। वीडियो अगर पसंद आए तो आप प्लीज़ चैनल को शेयर ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताना आपको ये वीडियो कैसी लगती है, ठीक है। अगर आप कोई भी बैच परचेज़ करना चाहते हो तो पेड क्लासेस वीडियो, पेड क्लासेस करके एक प्लेलिस्ट है, उसमें जाकर के आप देख सकते हो और जो भी आप बैच परचेज़ करना चाहते हो वो बैच आप परचेज़ कर सकते हो।